हाँ छात्रों, नमस्कार। आज की व्याख्यान माला के चरण में मैं यशोधरा की व्याख्या कर रही हूँ। सिद्धि मार्ग की बाधा नारी, फिर उसकी क्या गति है? पर उनसे पूछूँ क्या जिनको मुझसे आज विरति है? अर्ध विश्व में व्याप्त शुभाशुभ मेरी भी कुछ मति है। मैं भी नहीं अनाथ जगत में, मेरा भी प्रभुपति है। यदि मैं पतिव्रता तो मुझको कौन सा भार भय भारी? आर्य पुत्र दे चुके परीक्षा अब है मेरी बारी। यह अवतरण मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित यशोधरा काव्य से उद्धृत है। ये यशोधरा का आत्मकथन है। वह गृहस्थ जीवन में रहकर भी अनासक्त तपस्विनी बनकर पति के आचरण का अनुगमन करना चाहती है। यशोधरा कहती है कि इस संसार में प्राय नारी को सिद्धि मार्ग में बाधक माना जाता है। सिद्धि मार्ग की बाधा नारी, फिर उसकी क्या गति है? सिद्धि मार्ग में बाधक माना जाता है, उसे आसक्ति का कारण माना जाता है। इस कारण नारी आसक्ति से स्वयं को निर्मुक्त कैसे बता सकती है? नारी के साथ ऐसा आचरण कहाँ तक उचित है? यशोधरा कहती है कि मैं इस संबंध में अपने प्रियतम से भी क्या पूछूँ, पर उनसे पूछूँ क्या जिनको मुझसे आज विरति है, जिनको मुझसे आज विरक्ति है, जिनको मुझसे आज प्रेम नहीं है, वे मेरे प्रेममय जीवन को ठुकरा चुके हैं। संसार में नारी समाज को पुरुष वर्ग का अर्ध विश्व में व्याप्त शुभाशुभ मेरी भी कुछ मति है। संसार में नारी समाज को पुरुष वर्ग का अर्ध भाग माना जाता है और नारी में अपना शुभ या अशुभ अशुभ सोचने समझने की बुद्धि भी है। मैं इस संसार में अनाथ या बेसहारा भी नहीं हूँ। मैं भी नहीं अनाथ जगत में मेरा भी प्रभुपति है। मेरे पति हैं, वही मेरे प्रभु हैं। इस प्रकार मैं इस संसार में अनाथ या बेसहारा नहीं हूँ, क्योंकि मेरे स्वामी या नाथ तो मेरे पति देव हैं। मैं पतिव्रता हूँ, अतः पतिव्रता धर्म का निर्वाह करने से मेरे सामने कौन सा कार्य कठिन है, भारी या भयजनक हो सकता है। यदि मैं पतिव्रता तो मुझको कौन सा भार भय भारी, अर्थात कि पतिव्रता धर्म का निर्वाह करने से मेरे सामने कौन सा कार्य कठिन है, भारी है या भयजनक हो सकता है। अर्थात पतिव्रता होने से मैं आसानी से पति की भावनाओं का अनुगमन कर सकती हूँ। इसलिए मेरे पति अनासक्त तपस्वी जीवन अपनाकर अपनी परीक्षा दे चुके हैं, परंतु अब इस परीक्षा में सफलता पाने की मेरी बारी है।
यशोधरा द्वारा पतिव्रता धर्म का पालन करने तथा पति के समान ही अनासक्त तपस्विनी जैसा जीवन अपनाने का संकल्प व्यक्त हुआ है। जाओ नाथ, अमृत लाओ तुम, मुझमें मेरा पानी, चेरी ही मैं बहुत तुम्हारी, मुक्ति तुम्हारी रानी। प्रिय तुम तपो, सहू मैं भरसक, देखूँ बस हे दानी, कहाँ तुम्हारी गुणगाथा में मेरी करुण कहानी। तुम्हें अप्सरा विघ्न न व्यापे यशोधरा कर धारी, आर्यपुत्र दे चुके परीक्षा अब है मेरी बारी। यशोधरा कहती है कि हे आर्यपुत्र, आप अपने सिद्धि मार्ग पर जाओ, जाओ नाथ, आप अपने सिद्धि मार्ग पर जाओ, अमृत लाओ तुम मुझमें मेरा पानी और केवल्य रूपी अमृत को प्राप्त करो, परंतु मैं अपनी ही मर्यादा में रहूँगी, मैं तुम्हारी दासी या सेविका बनी रहूँ। चेरी ही मैं बहुत तुम्हारी, मुक्ति तुम्हारी रानी। मैं तुम्हारी परम दासी या सेविका बनी रहूँ और मुक्ति या केवल्य प्राप्ति ही तुम्हारी रानी रहे, अर्थात तुम्हें मनोवांछित प्राप्ति हुए। प्रिय तुम तपो, हे प्रिय तुम निरंतर तप करते रहो, परंतु सहु मैं भरसक, परंतु मैं तुम्हारी तप सिद्धि को देखने में पूर्ण समर्थ बनी रहूँ और यही देखने की लालसा रखूँ। सहु मैं भरसक देखूँ बस हे दानी, कहाँ तुम्हारी गुणगाथा में मेरी करुण कहानी। मैं क्या देखती रहूँ कि तुम्हारे गुणों के बखान के साथ मेरी करुण कहानी का उल्लेख कहाँ तक हो पाता है। हे यशोधरा के करधारी, तुम्हें अप्सरा विघ्न न व्यापे। यशोधरा के करधारी अर्थात प्राण बल्लभ, तुम्हें तपश्चरण करते समय अप्सराओं के द्वारा कोई विघ्न बाधा उपस्थित नहीं की जावे, उनके विघ्न न व्यापे, मैं यही कामना करती हूँ। हे आर्यपुत्र, आप अनासक्त भाव से निष्क्रमण करने की परीक्षा दे चुके, परंतु अब अनासक्ति रखने की परीक्षा देने की मेरी बारी है। यशोधरा आदर्श पत्नी के अनुरूप भावों कामनाओं का प्रकाशन कर पति को सिद्धि पाने में सफल देखना चाहती है। वे स्वयं भी अनासक्त तपस्विनी का जीवन अपनाने की निष्ठा व्यक्त करती है। यशोधरा के रूप में भारतीय नारियों के आदर्श आदर्शों की व्यंजना हुई है, इसमें आक्षेप भी है।
रे मन आज परीक्षा तेरी, विनती करती हूँ मैं तुझसे बात न बिगड़े मेरी। अब तक जो तेरा निग्रह था बस अभाव के कारण वह था, लोभ न था जब लाभ न वह था। सुन स्वागत की भेरी, रे मन आज परीक्षा तेरी। दो पग आगे ही वह धन है, अवलंबित जिस पर जीवन है, पर क्या पथ पाता ये जन है, मैं हूँ और अंधेरी। मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित यशोधरा खंड काव्य से उद्धृत ये पंक्तियाँ, जिसके अंतर्गत सिद्धार्थ गौतम तपस्या करने के पश्चात जब कपिल वस्तु आए तो यशोधरा सोचने लगी कि प्रियतम ने चुपचाप निष्क्रमण कर उसे एकाकी छोड़ दिया था, अर्थात वे पीठ दिखा के चले गए थे। अब वे स्वयं उसके पास आई, परंतु वह स्वयं उनके पास नहीं जाएगी। इसी प्रसंग में ये यशोधरा का आत्मकथन है। यशोधरा कहने लगी कि हे मन, आज परीक्षा तेरी, आज तुम्हारे धैर्य एवं त्याग की परीक्षा है। विनती करती हूँ मैं तुझसे बात न बिगड़े मेरी। मैं तुमसे विनती करती हूँ कि प्रियतम के पास जाने की, उनके दर्शन लाभ करने की उतावली मत करना। ऐसा काम न करना जिससे मेरे स्वाभिमान को ठेस पहुँचे और मेरी बात बिगड़ जावे। आज तक मन में उत्सुकता नहीं थी, इसका कारण मेरा अपनी इंद्रियों इंद्रियों पर वश था। अब तक जो मेरा, अब तक जो तेरा निग्रह था बस अभाव के कारण वह था, लोभ न था जब लाभ न वह था। सुन स्वागत की भेरी, रे मन आज परीक्षा तेरी। आज तक मन में उत्सुकता नहीं थी, इसका कारण मेरा अपनी इंद्रियों पर वश था और प्रियतम भी मुझसे काफ़ी दूर चले गए थे। इस कारण उनके लौट के आने का न तो विश्वास था और न विरक्त पति की पुनः गृहस्थ जीवन अपनाने की संभावना थी। प्रियतम से मिलन का न तो लोभ था और न लाभ था, परंतु आज नगर में उनकी स्वागत के नगाड़े बज रही हैं, सब लोग उनके आने से प्रसन्न हैं। ऐसे में आज मेरे धैर्य की परीक्षा है। यशोधरा सोचती है कि सिद्धार्थ गौतम ने उसे स्वयं त्यागा था, इसलिए जब वे तपोवन से इस नगर में स्वयं आ गए हैं तो मेरे पास आने में क्या बाधा है। हे मन, दो पग आगे ही वह धन है। हे मन, <clears throat> मेरे प्रियतम आज मुझसे दो कदम दूर है। अवलंबित जिस पर जीवन है, फिर उन पर मेरा जीवन आश्रित है, परंतु क्या मैं स्वयं उनके पास जाने का पथ पा सकती हूँ? क्या मेरा स्वयं जाना उचित है? क्योंकि मैं इस समय निराशा से घिरी हुई हूँ, इसलिए मेरा मन अनिश्चय की स्थिति में है। स्वाभिमानिनी यशोधरा की मनोभावना का प्रकाशन हुआ है। स्वाभिमानिनी यशोधरा ये समझती है कि मुझे सोता हुआ छोड़ के चले गए थे सिद्धार्थ, और पीठ दिखा के गए थे। तो यदि मैं स्वयं चल के जाती हूँ तो मुझे मेरे स्वाभिमान की पर ठेस लगती है। रे मन, आज परीक्षा तेरी, यदि वे चले आए हैं इतना तो दो पद उन, पद उनको है कितना, क्या भारी वह मुझको जितना पीठ उन्होंने फेरी, रे मन आज परीक्षा तेरी। सब अपना सौभाग्य मनावे, दरस परस निश्रेयस पावे, उद्धारक चाहे तो आवे, यहीं रहे ये चेरी, रे मन आज परीक्षा तेरी। यशोधरा कैवल्य प्राप्ति के बाद गौतम कपिल वस्तु में आए। सब लोग उनके दर्शन करने गए, परंतु यशोधरा ने उनके पास नहीं जाने का निश्चय किया। उसमें उसी स्थिति का सकारण वर्णन किया गया है। स्वाभिमानिनी यशोधरा कहती है कि हे मन, आज तेरे धैर्य एवं मान सम्मान की परीक्षा है। प्रियतम गौतम सिद्धि प्राप्त करने के बाद तपोवन से स्वयं चलकर इस नगरी में आए हैं। वे जब इतना स्वयं चलकर आ गए हैं तो मेरे पास आने में उन्हें कितना कष्ट होगा। दो कदम आगे बढ़ने में क्या बाधा रहेगी। उन्होंने मेरी ओर से स्वयं पीठ फेरी थी, इसलिए दोष उनका था, अतः उन्हें स्वयं आना चाहिए जितना कि मेरे अतः उन्हें स्वयं आना उतना बाधक नहीं रहेगा जितना कि मेरे लिए रहेगा। अतः मेरा उनके पास जाना उचित नहीं है, इसलिए हे मन, आज तेरी परीक्षा है। यशोधरा पुनः कहती है कि सारे नगर के लोग गौतम के दर्शन पाकर और उनके हाथों का पवित्र स्पर्श पाकर स्वयं को सौभाग्यशाली माने। सब गौतम के दर्शनों से अपना कल्याण साधे, परंतु मैं स्वयं उनके पास नहीं जाऊंगी। वे सभी का उद्धार करने वाले प्रभु गौतम स्वयं ही चाहें तो मेरे पास आवें और मुझे अपने दर्शन दे, परंतु मैं उनकी सेविका होकर भी स्वाभिमान की खातिर यहीं पर रहूंगी, अर्थात स्वयं उतावली दिखाकर उनके पास नहीं जाऊंगी। अतः हे मन, आज मेरे धैर्य और स्वाभिमान की परीक्षा है। यशोधरा के स्वाभिमानी स्वभाव की व्यंजना हुई है। सिद्धार्थ गौतम बिना पूछे बताए निष्क्रमण कर गए थे। इस कारण यशोधरा मानती है कि उन्हें ही स्वयं उनके पास आना चाहिए और उसके स्वाभिमान की रक्षा करनी चाहिए। भाषा सरल एवं भावानुकूल है। अनुप्रास एवं काव्यलिंग अलंकार प्रयुक्त है।